यह कहानी हैं दो मेड़कों की जिसमें एक पतला था और दूसरा मोटा दोनों जंगल के एक छोटे से तलाब में साथ रहा करते थे बच्पन के दोस्ते दोनों साथ में ही खेलते कुटते बड़े ही थे वे दोनों दिनवर तलाब में कुटते उचलते गपे मारते और मस्ती किया करते थे उन दोनों को ही तलाब के आसपास के इलाकों के नई नई जगों में जाकर घूमना अच्छा लगता था एक दिन ऐसे ही साथ में घूमते हुए दोनों जंगल के बाहर एक खेत में पहुँच गए वहाँ उन्होंने देखा कि एक गौला अपने गाय से दूद निकाल रहा था उन्होंने कभी भी किसी को ऐसे दूद निकालते हुए नहीं देखा था गौले ने दूध निकाल कर एक बाल्टी में भर कर रख दिया वे दोनों उस दूध को देखकर बड़े आश्चरे में थे क्योंकि उन्होंने आश से पहले यह कभी नहीं देखा था उन्होंने तो जंगल में केबल तलाब का गंदा पानी ही देखा था कुछ देर सोचने के बाद उन दोनों ने डिसाइड किया कि इस सफेद पानी में तेरने का मज़ा ही कुछ और होगा यह सोचकर उन दोनों ने एक साथ बाल्टी में छलांग लगा दी वहाँ जाकर वो देखते हैं अरे वाह सफेद पानी हमने तो यह कभी देखा ही नहीं यह क्या चीज होती है दोनों को मज़े करने तो पसंद थे ही वे दोनों वही मस्ती करने लग जाते हैं वे तेर रहे होते हैं कभी वो गोता मार रहे होते हैं वे निकल रहे होते हैं खुब उचल कुछ करने के बाद पूरे मजे करने के बाद वो जो मोटा वाला मेठक होता है वो कहता है चल यार अब घर जाने का टाइम आ गया जंगल वापस चलते हैं वो पतला मेठक भी कहता है हाँ यार चल वापस चलते हैं वे दोनों बाल्टी से बाहर छलांग लगाने की कोशिश करते हैं, पर वो बाल्टी बहुत बड़ी होती है, वे छलांग लगा नहीं पाते हैं, वो दोनों बाल्टी के किनारे जाकर बाल्टी की दिवारों से छलांग लगाने की कोशिश करते हैं, पर वो देखते हैं कि वहां की दिवारों के सहरे कूदने का लेकिन दूद के चिकनाहट और उसकी फिसलन की बज़े से वे बाल्टी से बाहर नहीं निकल पा रहे थे अब जो वो पतला वाला मेड़क होता है वो मोटे मेड़क को बोलता है भाई देख निकलना तो है हमें इस बाल्टी से बाहर इसलिए हमें कोशिस तो करती रहनी पड़ेगी पर हमें बहुत बार कोशिस करके देख ली इसलिए मुझे लगता है हम खुद तो इस बाल्टी से बाहर नहीं निकल पाएंगे क्योंकि यहां बहुत ज़्यादा फिसलन है तो हम क्या करते हैं, हम तैरते रहते हैं अगर हम तैरते रहेंगे, तो कोई नो कोई आकर हमें बालती से बाहर निकाल ही देगा मोटा मेढ़ा कुछ पतले मेढ़ा की बात मान लेता है, और दोनों तैरते रहते हैं एक घंटा, दो घंटे, तीन घंटे हो गए, वो तैरते रहते हैं, कोई आकर उन्हें बालती से बाहर नहीं निकालता, अब जो मोटा मेहना होता है, वो तैरते तैरते ठक जाता है, वो कहता है, भाई, अब मैं और पैर नहीं चला पाऊंगा, कई घंटों से तैरते तैरते, मै तो मर जाएगा, अपन को मरना नहीं है, भाई तो पैर चलाता रहे, वो मोटा मेड़ा थोड़ी देर तक पैर और चलाता है, फिर कहता है, भाई देख, हमने बहुत साथ दिया एक दूसरे का, हम दोनों पच्पन के दोस्त हैं, आपस में बहुत मस्ती की, हसी ठी ठोड़ी की, हमेशा साथ रहे, लेकि मुझे लगता है, कि आज ये सब खत्मोने वाला है, आज हो सकता है, कि ये मेरी जिन्दिगी का आखरी दिन हो, मैं और महनत नहीं कर सकता, मैं और पैर नहीं चला सकता, और अब सायद, मैं डोब कर मर जाऊंगा, और उस पतले मेड़क की आँखों क कि मुझे इस बाल्टी से बाहर निकलना ही है, मुझे हार नहीं माननी, अगर मैंने भी हार मान ली, तो मैं भी मर जाऊंगा, उसकी आखों से आसू निकल रहे हैं, पर वो और तेज, और तेज पैर चलाता जा रहा है, लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं, कि अगर थोड़ी द पर दोट कुछ जमने भी लगता है, दही जैसा सेव लेने लग जाता है, दोट के जमने और मक्खन के बाहर आ जाने से, मिढख देखता है कि दोट थोड़ा गाळा सा हो गया है, अब वो पहले जैसा चिपचिपा नहीं रहा, वो उस मक्खन के ऊपर बैठ कर पूरे चोरों उसे एक छलांग मारता है और वो बाल्टी के बाहर आ जाता है, बाल्टी से बाहर आने के बाद कुछ देर तक तो उसे समझ ही नहीं आता कि आज उसके साथ क्या हुआ, उसका सबसे अजीज दोस्त, उसका बच्पन का यार आज उसकी आँखों के सामने डोग कर मर गया था, और उसकी मौत क्यों हुई, क्योंकि उसने हार मान लहीं, अगर वो भी थोड़ी देर तक और पैर चलाता रहता, हार ना मानता, तो आज वो भी जिंदा होता, तो आज वो भी बाहर आ जाता, वो पतला मेढग बाहर निकलने के बाद जंगल जाता है, जंगल में जाने के कु कि मेरा एक मोटा दोस्त हुआ करता था जिसके साथ मैं पूरे जंगल में खूमा करता था हम सुवे से साम तक खेला करते थे एक दिन हम दोनों एक बाल्टी में गिर गए जिसमें दूद था और मेरा जो दोस्त था उसने हार मान ली क्योंकि उसने हार मान ली इसलिए वो मारा गया मैं तुम बच्चों को भी यही सिखाना चाहता हूँ कि जिन्दिगी में चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन कभी हार मत मानना अगर तुम लोगों ने हार मान ली तो तुम्हारा भी वही हस्र होगा जो मेरे दोस्त का हुआ दोस्तों इस कहाने से हम सीख सकते हैं कि दूद कदही जरूर बनेगा लेकिन उसमें बक्त रखता है और अगर हमने वक्त से पहले हार मान ली तो हमारा भी वही हार हो सकता है वो सकता है हमें जिन्दिगी में अभी तक वो सम ना मिला हो जो हम चाहते हैं लेकिन लाइब में मिलता उने ही हैं जो कभी हार नहीं मानते ये भी हो सकता है कि हमें वो सब ना मिले जिसे हम हासिल करना चाहते हैं लेकिन हम से ये सुकून कौन छीन पाएगा कि हमने उस चीज को पाने के लिए आखरी तम तक प्रयास किया एक बात हमेसा या दरफ न दोस्तों हम हारते तब नहीं जब लोग हमसे कहते हैं कि तू हार गया बलकी हम हार तब जाते हैं जब हम खोद हार मान लेते हैं ऐसे ही और वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो मिलते हैं नेक्स वीडियो में